So hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है Manendra Singh Gola और आप जुड़े हुए मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आपको पहले से ही पता है कि मैंने एक सीरीज़ को शुरू किया है, ecosystem, ONPASSIVE ecosystem. ये जो सीरीज़ मैंने शुरू की है और इस सीरीज़ के अंदर हमारे इकोसिस्टम के अंदर जितने भी टॉपिक्स हैं, इस इकोसिस्टम की जो कंप्लीट इंफॉर्मेशन है वो मैं आपको पार्ट वाइज यहाँ पर मैं देता रहूँगा आप लोगों के लिए। रात को मेरी जो वीडियो आती है जो आप लोग रात में देखते हैं, और ये वीडियो स्पेशली मैं इसलिए बनाता हूँ ताकि आपको हमारी जो टेक्निकल इन्फॉर्मेशन है वो भी आपको साथ ही साथ जो है मिलती रहे। कंपनी की तरफ से जो भी हमारी अपडेट आती हैं, जो भी इंफॉर्मेशन आती हैं वो तो आपको मिलती रहती हैं, लेकिन एक टेक्निकल इन्फॉर्मेशन भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये मैंने सीरीज़ क्यों शुरू की है, इसके पीछे क्या रीज़न है? सबसे बड़ा रीज़न तो यही है कि जब भी हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो कस्टमर आने वाले हैं, चाहे वो कंपनी की तरफ से आए चाहे वो आपके द्वारा आए, हर एक कस्टमर को जब भी आप अपने बिजनेस के बारे में समझाएंगे तो आपको हर एक व्यक्ति को बेसिक लेवल से ही आपको समझाना पड़ेगा। यानी इनको आपको ज़ीरो से बिल्कुल समझाना पड़ेगा, आपको किस तरीके से आईडी को क्रिएट करना है, किस तरीके से O-Mail बनाना है, किस तरीके से आपको अपना O-Mail आईडी पासवर्ड डाल करके अपने इकोसिस्टम को ऑन करना है, फिर इकोसिस्टम को ऑन करके उसके अंदर जितने भी ऑप्शंस हैं उसको किस तरीके से उनको जो है यूज़ करना है, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको बिल्कुल जीरो लेवल से उनको सिखानी पड़ेगी। इसलिए ये मेरे सीरीज की तीसरी वीडियो है, जिस इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको सिखाने वाला हूं Marketplace के बारे में। जी हां, जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं वो है हमारा पहला ऑप्शन, जो हमारा मेन्यू बार होता है जिसमें हमारे बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। उस मेन्यू बार का पहला ऑप्शन है Marketplace. Marketplace एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये हमारा ऑप्शन है और यही एक वो जगह है जहां पर हम सभी लोगों के जो प्रोडक्ट हैं वो हम सभी लोग यहां पर आकर के परचेज करते हैं। Marketplace ही एक वो जगह है जहां पर हम अपना पूरा का पूरा जो व्यवसाय है, पूरा का पूरा जो बिजनेस है, ये बिजनेस यहां पर करने वाले हैं। Marketplace ही वह एक जगह है जहां पर हम बहुत सारे प्रोडक्ट को परचेज करने वाले हैं और लोगों को एक साथ परचेज कराने वाले हैं। Marketplace ही वह जगह है जहां पर हमारा एक बहुत बड़ा बिजनेस यहीं से ही बिल्ड होने वाला है। जितने भी हमारे प्रोडक्ट परचेज किए जाएंगे हमारे द्वारा, वो सभी आप Marketplace में जा करके ही परचेज करेंगे। आपको वहां पर उनका सारा का सारा सब्सक्रिप्शन दिखाई देगा। जो भी आपको फ्री ट्रायल में भी अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट वहां पे कंपनी की तरफ से मिलता है तो वह भी आपको वहां पे दिखाई देगा। उसके बाद जब आपको सब्सक्रिप्शन करने की बारी आती है तो आपको सब्सक्राइब भी Marketplace में जा करके ही करना पड़ेगा। तो आप जब नए कस्टमर को समझाएंगे तो आपको बिल्कुल जीरो लेवल से आपको उनको समझाना पड़ेगा, आपको स्टेप बाय स्टेप वहां पे समझाना पड़ेगा कि किस तरीके से हम यहाँ पर Step by step, step by step follow करते हुए अपने हम गेटवे के ऊपर पहुंचते हैं और वहां पे हम अपना पेमेंट करते हैं। तो Marketplace एक वो जगह है जहां पर हमारा पूरा का पूरा बिजनेस यहां पर दिखाई देने वाला है। इसके अलावा यहां पे कुछ और भी शॉर्टकट्स की जो है वो हमें यहां पर दिखाई देती रहेंगी। इसके अलावा यहां पर जो हम लोगों को जो ओ कॉइन्स मिलते हैं, जो टेन ओ कॉइन्स वगैरह होते हैं या जो भी हमें बोनस वगैरह मिलता है कंपनी की तरफ से जो हमें वॉलेट में दिखाई देता है, वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो Marketplace हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शंस है। अगर आप किसी भी व्यक्ति को अपने इकोसिस्टम के बारे में कुछ भी सिखाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, तो आपको एक दिन में पूरा इकोसिस्टम कभी भी नहीं सिखाना है। एक दिन में अगर आप उनको सिखाने की कोशिश करते हैं तो आप बिल्कुल फेल हो जाएंगे और सामने वाले व्यक्ति को भी कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसलिए उनको स्टेप बाय स्टेप या एक सेशन वाइज या पार्ट वाइज या जिस तरीके से भी आप एक फॉर्मल तरीके से समझा सकते हैं उसी तरीके से आप उनको समझाएं। तो ये मेरी तीसरी वीडियो थी और जिसमें मैंने आपको बताया कि Marketplace में हम सब लोगों का क्या काम होने वाला है। यहीं पर हमारे सारे प्रोडक्ट हैं जो हम सब लोगों को यहाँ पर दिखने वाले हैं और यहीं से ही हम अपने एक एक करके सारे के सारे जो प्रोडक्ट आने वाले हैं आने वाले टाइम के अंदर, वो सब के सब हम यहीं से ही परचेज करने वाले हैं। इसको अगर मैं अपने आसान शब्दों में समझाने का प्रयास करूं तो आप यूं समझिए कि जिस तरीके से हम अपने एक लोकल मार्केट में निकलते हैं तो वहां पे बहुत सारी दुकानें होती हैं, कॉस्मेटिक की दुकानें होती हैं, कपड़े की, जूते चप्पल की और भी बहुत सारी, अ, कैटेगरी की दुकानें वहां पे होती हैं। तो वो एक मार्केट होता है और उस मार्केट में हम जाते हैं तो वहां से हम शॉपिंग करते हैं और अपना सामान लेके घर आ जाते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से जो भी प्रोडक्ट हम यहाँ पर परचेज करेंगे, अगर आप उसको बाद में उससे इनकम लेना चाहते हैं, उसके द्वारा इनकम कमाना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले उसको खरीदना पड़ेगा। जब आप उस प्रोडक्ट को परचेज कर लेते हैं उसके बाद आप अपनी रेफरल लिंक के माध्यम से उस प्रोडक्ट को किसी भी व्यक्ति को आप ज्वाइन करके उसको आप सेल भी कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप अपना ये बिजनेस बहुत तेज़ी से grow and grow, grow and grow करते जाएंगे। सो आई होप आपको Marketplace के बारे में इंफॉर्मेशन हो गई होगी। अगर कुछ भी रह गया हो तो आप अपने लेवल से भी जो है उनको समझा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई अपडेट के साथ। Thank you so much, have a nice day. We are soon it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।